हेलो दोस्तों, welcome to my channel power tech help. आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कौन सी बीमारी में कौन सा Test किया जाता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं कि CBC test क्या होता है, विडाल टेस्ट क्या होता है, आरए फैक्टर क्या होता है, एलएफटी क्या होता है, केएफटी क्या होता है, फिर लिपिड प्रोफाइल क्या होता है और डायबिटीज, यानी इन सभी Test के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का यह वीडियो। तो सबसे पहले आप यहाँ से देखेंगे कि जो फर्स्ट नंबर है CBC test क्या होता है, यानी सीबीसी का मतलब होता है कंप्लीट Blood test, यानी इसके अंदर हीमोग्लोबिन का Test किया जाता है, टीएलसी और टीडीसी का Test किया जाता है और प्लेटलेट्स का Test किया जाता है। तो आप यहाँ से देखेंगे बारी बारी, यानी इसका मतलब क्या होता है, पूरी होल कंप्लीट मतलब ब्लड को Test किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ से देखेंगे कि ये जो बॉडी के अंदर आरबीसी कितना प्रेजेंट होता है, रेड ब्लड सेल्स कितना मेल में और फीमेल में कितना प्रेजेंट होता है। फिर से यहाँ से डब्ल्यूबीसी आप देख सकते हैं, जो वाइट ब्लड सेल होता है वो कितना प्रेजेंट होता है, और प्लेटलेट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि फीमेल में और मेल में कितना होता है, और हीमोग्लोबिन का रेंज कितना होना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे three hundred thirteen point two two लेकर के वो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स तक के इस तरीके के इस ये सब हीमोग्लोबिन का रेंज होता है जो कि नॉर्मल होना चाहिए मेल में और फीमेल में कितना होना चाहिए, आप यहाँ से देख सकते हैं। यानी कि जो CBC test होता है हमारा, ये कंप्लीट ब्लड का Test होता है। उसके बाद नेक्स्ट आप यहाँ से देखेंगे जो विडाल टेस्ट सेकेंड नंबर है विडाल टेस्ट। तो इस Test को क्यों करते हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं कि इसका यूज किया जाता है टाइफाइड और पैराटाइफाइड को चेक करने के लिए। यानी इस Test को हम करते हैं विडाल टेस्ट, टाइफाइड और पैराटाइफाइड को Test करने के लिए इसे किया जाता है। यानी जैसे कि आप जानेंगे कि क्या होता है, जिससे पेशेंट का जो मतलब इंटायर फीवर होता है, जो अंदर के बॉडी के अंदर फीवर होता है, उसको Test करने के लिए इस Test को मतलब उसको जांचने के लिए इस Test को किया जाता है विडाल टेस्ट। तो आप लोग समझ गए होंगे इस विडाल टेस्ट के बारे में। नेक्स्ट उसके बाद जो थर्ड नंबर है, आप यहाँ पे देखेंगे कि आर ए फैक्टर, यानी आर का मतलब क्या होता है रूमेटॉइड, और ए का मतलब क्या होता है अर्थराइटिस, यानी रूमेटॉइड अर्थराइटिस फैक्टर क्या होता है। तो आप यहाँ पे हिंदी में जानेंगे कि गठिया और जोड़ों में दर्द के Test करने के लिए इस आर ए फैक्टर Test को किया जाता है। यानी इसके अंदर क्या होता है कि बहुत सारे जब उम्र बढ़ने लगता है पेशेंट का या पर्सनस का, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि उनके जोड़ों के बीच जो ये साइनोवियल फ्लूइड आप देख रहे हैं, ये जो हेल्दी ज्वाइंट है, हेल्दी ज्वाइंट के बीच में आपको ये ब्लू कलर का नीला से कलर का दिखेगा, ये साइनोवियल फ्लूइड है। ये क्या होता है, कम होने लगता है, जिसके कारण से क्या होता है, उनके जो बोन होते हैं, ये दोनों अपर और लोअर जो ये बोन है आपस में रगड़ खाते हैं, जिसके कारण से क्या होता है उनके पेन मतलब जॉइंट में पेन होता है। तो इस तरीके के इसको मतलब ट्रीट फाइंड आउट करने के लिए इस फैक्टर को Test किया जाता है, आर ए फैक्टर बोलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे रूमेटॉइड अर्थराइटिस फैक्टर, जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे ये हेल्दी हेल्दी ज्वाइंट है, फिर से यहाँ पे ऑस्टियोआर्थराइटिस है और यहाँ पे रूमेटॉइड अर्थराइटिस है, यानी जिसमें क्या है इसमें बिल्कुल साइनोवियल फ्लूइड ख़त्म हो गया है। और यहाँ नॉर्मल नहीं, आप यहाँ पे इमेज देख सकते हैं कि जो घुटने का नॉर्मल इमेज है ऐसा होता है, और जो अर्थराइटिक नहीं, यानी जिस कंडीशन में अर्थराइटिस हो जाता है वहाँ पे आप यहाँ पे देखेंगे जो साइनोवियल फ्लूइड होता है वो बिल्कुल ख़त्म हो गया है। तो इस कारण से क्या होता है हमारे बोन के अंदर मतलब ज्वाइंट के अंदर पेन होता है और इस फैक्टर को Test करने के लिए आर ए फैक्टर Test को किया जाता है जानने के लिए। अब नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे फोर्थ नंबर, जो फोर्थ नंबर है एल एफ टी, यानी Lft Test क्या होता है तो लीवर फंक्शन Test होता है। यानी इस Test का मतलब करते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि liver function function test are blood test होता है और ये क्या होता है use to help diagnose and monitor liver disease और डैमेज। यानी Lft Test को इसलिए करते हैं कि जो हमारे लीवर के अंदर कोई सा भी आ, मतलब बीमारी हो या फिर आ, कोई सा भी मतलब डिजीज हो, उसको जानने के लिए डायग्नो पता लगाने के लिए इस Lft Test को करते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये इक्विपमेंट आपको दिख रहा होगा, या ये हम ये लीवर का इमेज है। अगर इस लीवर के अंदर बहुत सारे कंडीशन में क्या होता है बहुत मतलब प्रॉब्लम हो जाता है जब कोई पर्सन क्या स्मोकिंग करता है या फिर बहुत सारे ऐसे कंडीशन होता है जिसमें वाइन वाइन यूज करता है, उस कंडीशन में भी क्या होता है लीवर ख़राब हो जाता है, इफेक्ट आ जाता है, यानी लीवर के ऊपर इन्फ्लामेशन आ जाता है। इस तरीके से बहुत सारा कंडीशन होते हैं, तो उसको <clears throat> यहाँ पे मतलब पता लगाने के लिए, डायग्नोज करने के लिए इस Lft Test को किया जाता है। और आप यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट यहाँ पे कि ये जो होता है जैसे Lft Test एक जो आप यहाँ पे देखेंगे बिलीरुबिन का पता, बिलीरुबिन Test किया जाता है, S G O T test किया जाता है, एस जी पी टी किया जाता है, ए एल पी। और जो ये बिलीरुबिन है ये क्या होता है, ये एक पर आप यहाँ से जानेंगे क्या जॉन्डिस को पता लगाने के लिए किया जाता है, यानी क्या कि yellow skin caused by the build up of bilirubin in the blood, यानी जब हमारे क्या होता है ब्लड में बिलीरुबिन ज़्यादा हो जाता है, बनने लगता है, तो उस कारण में क्या होता है या जॉन्डिस होता है, पीलिया होता है, यानी बॉडी का पीला होने लगता है, आँख पीला होने लगता है, जैसे कि आप इमेज में यहाँ पे देख सकते हैं। और जो एस जी ओ टी है, एस जी पी टी है और ए एल पी है, ये सभी क्या होता है फैटी लीवर या फिर अल्कोहलिक लीवर को चेक करने के लिए किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये हेल्दी लीवर है और यहाँ पे फैटी लीवर हो गया, इस तरीके से अल्कोहलिक लीवर होता है। तो बहुत सारे ऐसे कंडीशन होते हैं जिसको पता लगाने के लिए इस Lft Test को किया जाता है, यानी लीवर फंक्शन Test को किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं फिफ्थ नंबर है, तो आप यहाँ पे देखेंगे कि के एफ टी है। क्या आप यहाँ पे देख सकते हैं के एफ टी which means क्या होता है, किडनी फंक्शन Test. तो किडनी के अंदर कौन कौन से Test किए जाते हैं, तो सबसे पहले आप इमेज में देख सकते हैं कि जो क्या है यहाँ पे Blood Test फॉर किडनी, यानी किडनी के लिए जो हम Blood Test करते हैं और इसमें जो फर्स्ट है you, urea देख सकते हैं, क्रिएटिनिन देख सकते हैं, यूरिक एसिड देख सकते हैं। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे बात करें ये यूरिया क्या होता है, जो कि प्रेजेंट कितना हमारे मतलब यूरिया प्रेजेंट है हमारे ब्लड के अंदर, उसको फाइंड आउट करने के लिए करते हैं। और फिर से ये क्रिएटिनिन है, ये क्या आता है, ये डायलिसिस पेशेंट के लिए होता है। यानी कि आप यहाँ पे समझेंगे कि डायलिसिस पेशेंट क्या होता है कि जो हमारा ब्लड होता है वो उसको क्या करना है कि वो मतलब सही वे में वहाँ क्या करता है, वर्किंग कर रहा है कि नहीं, नहीं उसको फाइंड आउट करने के लिए हम करते हैं। यानी कि जो हमारा ब्लड का ये एक तरह से आपको बता दें कि डायलिसिस क्या होता है, एक प्रकार का प्रोसेस होता है जिसमें प्यूरिफाई ऑफ द ब्लड यानी ब्लड का प्यूरिफाई होता है। जो जिस कंडीशन में हमारा क्या होता है किडनी सही से काम नहीं करता है, तो इस तरीके से हम लोग ये क्या करते हैं, पता लगाने के लिए इस टेस्ट को करते हैं, ये क्रिएटिनिन को। फिर यूरिक एसिड आपको पता है कि यूरिक एसिड क्या होता है, ज्वाइंट के बीच में जो प्रेजेंट होता है वो क्या होता है, ख़त्म होने लगता है, तो उस कारण से भी क्या होता है ज्वाइंट में पेन होता है, यानी जॉइंट पेन के चेक पेन को चेक करने के लिए इस यूरिक एसिड का Test किया जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे इसके एफ टी टेस्ट के बारे में। फिर नेक्स्ट उसके बाद है आप यहाँ पे देखेंगे six number lipid profile test, यानी लिपिड प्रोफाइल टेस्ट का बात करें तो क्या होता है, ये हमारे जो ब्लड वेसल्स होते हैं उसके अंदर क्या कोलेस्ट्रॉल या फिर ट्राइग्लाइसराइड ये ज़्यादा मतलब हो जाने के कारण क्या होता है, हमारे लिपिड मतलब बढ़ जाता है, तो ब्लड में क्या होता है प्रॉब्लम होता है। तो इस तरीके से आप आसानी से जान सकते हैं कि कोलेस्ट्रॉल लेवल को चेक करने के लिए इस लिपिड प्रोफाइल टेस्ट को किया जाता है। यानी कि जैसे इमेज की बात करूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे ये ब्लड वेसल्स है और ये ब्लड वेसल्स में ये मान लीजिए आरबीसी ये फॉलो कर रहा है और ये जो येलो कलर का इंडिकेट कर रहा है ये आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल है। इसको क्या करना है, ये मतलब एक जगह इकट्ठा होने की वजह से क्या होता है, ये हमारे मतलब ब्लड के अंदर क्या होता है कोलेस्ट्रॉल का मात्रा बढ़ जाता है। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए, इसको पता लगाने के लिए इस लिपिड प्रोफाइल टेस्ट को करते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे कि जो हेल्दी कोलेस्ट्रॉल लेवल क्या होता है बॉडी के अंदर, एट रिस्क कोलेस्ट्रॉल लेवल क्या होता है और डेंजरस क्या होता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे टोटल कितना होता है, 200 मिलीग्राम पर डेसीलीटर है, और एलडीएल का कितना होता है 100 मिलीग्राम, और एचडीएल क्या होता है 60 एमजी पर डेसीलीटर, यानी ये नॉर्मल का है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नॉर्मल के लिए है, मतलब हेल्दी के लिए है, और ये रिस्क के कंडीशन में है, और ये डेंजरस के कंडीशन में है। यानी जब इतना हो जाएगा तो आपका बिल्कुल ये डेंजरस है, यानी लिपिड प्रोफाइल बॉडी के अंदर ज़्यादा हो गया है। तो आप ऐसे समझ गए। तो दोस्तों ये था कि कौन से बीमारी में कौन से Test किया जाता है, तो आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं दूसरे इसके पार्ट में मैं आपको और सारे टेस्ट के बारे में बता दूंगा। तो if you understand this video please like, subscribe and share my channel. Thanks for watching my video.